हाई दोस्तों आप देख रहे हैं गुरुजी व्लोग और आज हम बात करने वाले हैं टॉप 10 बाइक फॉर लॉंग राइड दोस्तों जब आप लॉंग राइड का प्लान करने होते हैं तो वहाँ पर आपको मिलता है मल्टिपल रोड कंडिशन और वैदर कंडिशन भी दोस् तो वो सारी चीजे मैं इस वीडियो बताने वाला हूँ वैसे तो आपको मालूम है कि किसी भी बाइक पे आप जो है लॉंग राइड कर सकते हैं बट हाँ जहां बात आती है comfort, power, performance, features पे तो options बहुत यहाँ कम है तो वही option इस वीडियो में देखने वाले हैं तो make sure इस वीड इस वीडियो बहुत ही अच्छा मॉडल है अगर इसके पावर के बात करें तो 220cc का इंजन आता है जो 19bhp के पावर प्रड्यूस करता है 40 kmpl का इसका मालेज होता है जो की 40 लेटर के टैंक सा आपको मिलती है और इसका जो वेड हो ही बहुत हलका होता है 155 kg की गाड़ी होती जिसे कि आप इसली सो कंट्रोल करते है ABS मॉडल इसमेर टोटली अविलेबल है इसका जो ऑन रूट प्राइज है वो 1,25,000 के आसपास आपको अपने सीटिंग में मिल जाएगा सिटिंग हाइट जो इसकी 725 mm की होती है जिसे की स्मॉल हाइट पिपल्स या फिर जो वोमन पिल्स 200cc मॉडल अभी आपको ये हिली एरिया से बहुत ज़्यादा देखनों को मिलेगी ये गाड़ी बिकॉस ये मॉडल जो है रेडी तो गो मॉडल है और आफ रोड ओन रोड कंडिशन पर अच्छा ग्रिपिंग देता है सस्पेंशन भी इबन फ्रेंट बहुत ही अच् इसकी सेटिंग हाइट 823 mm का है तो इट मिन्स आपके अगर आइट 5.8-5.9 है तो आप इसको इसलिए राट गरेशन उससे कम में आपको तो प्रॉडम होसता है इसको जो मायल लग जा है वो 40 km पिल के मिल रहा है 13 लीटर का टैंक मिल रहा है आपको ठीक है मतलब 40 km पिल अग 5.8- legit, पे है महिंद्रा का मोजो 500 km दो स्नों यह बेसिस में जल्दी ही मॉडल ने आने वाला है वैसे तो में अंडरीटीन है बड़ यह नहीं बूलु के अटरण पावर भी है दो इस पावर बहुत ही अच्छा है आने वाला है तो सिंगल स्रींडर लिक्विड कूल एसाइ जो है टोटली क्लेर नहीं है बट दोस्तों मॉडल जो है टूरिंग और क्रूजिंग दोस्तों ऑफ रोड ऑन रोड सब भी रोड कंडिशन के लिए मल्टीपल वैदर कंडिशन के लिए एकदम रेडी है दोस्तों लुक जो है लोगों को ज़्यादा ही पसंद आता है बट महे जो मार्केटिंग है उसके वज़े से थोड़ा सा यह जो है सब्सक्राइब हो रहा है अदर्वाइस मॉडल में कोई कमी नहीं है मैंने लिए लिए ट्रिप में कुछ मोजो देखे हुए है जिनका अच्छा प्रफॉम्स भी है तो दोस्तों इसलिए मैंने डखा इसको नमब टूरिंग को मैच करता है आप डेली राइट्स प्रफॉम्स करते है मतलब मल्टीपल रोड केंडिशन पर राइट करते हैं ग्राउंड टेरंस भी बहुत अच्छा है सिटिंग पोजिशन भी इवन कई हद तक बहुत अच्छा है बट टैंक साइज है वो थोड़ा सा कम मिल अच्छा है तो आपको अभी प्राइजिंग के बाद मात कुरूं ऑन रोड प्राइज के बारे में तो जो 200 टीच है वह आपको पड़ती है 190 के असपास में आप देखते हैं कि प्राइज बहुत जादा है बटिये टूरिंग ट्रिपिंग के लिए 7 नंबर पे किसी भी रोड कंडिशन में एक लॉंग राइड हो शॉर्ट राइड हो किसी भी बैदर कंडिशन में आप इसको एजली राइड करते हैं दोस्तों 373 का इंजन आता है 43.3 बहपी का इसमें पावर प्रडूस करता है दोस्तों इसका जो प्राइजिंग है वो 2.98 लैक्स के आ आसमास में आपको एजली मिल जाएगा और दोस्तों जहां के बाद आती है वहां पावर प्रफॉर्मेंस साफ दिखता है लगी फाइड नूमर पर आता है जाओ 42 मॉडल एंड जो स्टाडर मॉडल है जावा का एंड यह दोनों ही मॉडल जो है एक्टली परपस टूरिंग टाइप बनाया गया है इनको एनकी सिटिंग हाइड बहुत ही जाएड सिटिंग हाइड बट जो लंबे लोग है उनके लिए प्रफॉर्म आता है अगर पावर की बात की चाहें 293cc का इंजिन है 27bhp का पावर ब्रूस करता है जो एवरेज जो कंपनी बोल रही है वो दैट 37.5 kmpl बट एक्चल आता है वो 32-34 के असपास ही इसका मैलेज आ रहा है और गाड़ी नॉर्मल वेट है मतलब ना हैवी है ना लाइट है 170g के असपास की इसका है और जो डूल चैनल लेज के लाज में जो रेट पढ़ रहा है 1.90 लाक्स के असपास में रेट आ रहा है और सि इसको राइट करने में थोड़ा प्राड़म हो रहा है और डाउन क्लिरंस इस गूड फीचर इस गूड जो आपको लिक्विड कूल इंजिन मिल रहा है वो भी अच्छा है बट बिल्ट कॉलिटी को लेके अभी भी बहुत सारे कोश्चन और फिंगर पॉइंटिंग इस मॉ अच्छान मॉडल सबसे जादा यूज के जाने वाले मॉडल है जो की यूज के जाते हैं लच्था टूरिंग पर अन्ट और पर्पास बाइक है इस मॉडल का आपको सर्विस के अंटर हर एक सीटीज में आपको मिली जाएगा मैकानिक जो है लोकल मैकानिक भी इसको इसको सबसे चाहदा यूज भी गया जाता है और आपको इसीली इसका जो प्राइस है रेंटल प्राइस भी है वो थाउजन रुपीस एलेवन रुपीस में आपको इसीली मिल जाती है और पावरफुल बाइक है बट थोड़े से प्रो एंद कॉंस के वाई से ही पीछे आता है थोड़ा सा इसका जो पर्फॉंस है वो डाउन आता है द्यूटू ऑक्सिजण लेवल त्यों इसका जो च्छेए करने पड़ती है अगर पावर की बात की बात गया थो 346 cc ये नियन होता है 19.1 bhp बावर प्रिटूस करता है heavy गाड़ी है, 195 kg गाड़ी आती है and pricing rate की बात की जाए to pricing rate बहुत लंबा आए actually अब 350cc और 50cc दोनों के बात कर रहे हैं तो 190 गाड़ी स्टार्ट होता है और 2.5 lakhs तक ये model के जो rates है वो vary करते हैं sitting height 800 mq होती है जो fuel carrying capacity है वो आती है इसके अंदर 13.5 km और 30 प्लस तो आपको easily मिली ही जाता है आप normally ride करो और अच्छे tuning के साथ करते हैं और आपके riding simple है तो आपको अच्छे average मिली ही जाती है and और भी बहुत सारी चीजे हैं जो इसके अंदर है जैसे आपको इसमें बहुत सारी accessories मिल जाती है जो cheap price में सस्ते price में आपको मिल जाती है जो touring के लिए बहुत important है इसलिए ये जो है fourth number पे है तो तो तीसरे नमबर पे आता है Bajaj Dominar 400cc model and अब भी बहुत सारे जो riders हैं वो switch कर रहे हैं Dominar के उपर because इसकी जो reliability performance जो आ रही है highway पे, touring पे, higher turret पे वो बहुत है रही है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लोगों का response भी आ रहा है अगर power की बात की जाए 370, 3cc का इसके इंदर engine आता है जो 39.4 BHP का power produce करता है गाड़ी heavy है मतब medium heavy है जिसको बोल सकते है mileage actual में कम है 30, 30 के आसपास जो average बोला जा रहा है बट जो इसका actual average है वो 27, 28 के आसपास ही मिलता है sitting position is normal को भी मतब जिनकी height 5.6, 5.7, 5.8 है वो easily इस काड़ी को ride कर सकते है pick up, performance, features ये सारे words जो है इस model को dedicate की जाते हैं बट फिर भी अभी भी थोड़ी चीजे है जो इसमें improvement होनी चाहिए इसी वज़े से मैंने इस model को रखाया तीसरे पर तो second number पर है Royal Enfield का Interceptor 650cc model एंट ही totally deserving model है because riders को बहुत ज़्यादा पसंदा रहा है इसका power, pickup, performance, suspension, comfort ये features जो है वो Royal Enfield riders को और इसके riders दिन बढ़ दिन बढ़ते जा रहे है because of 3 lakhs के अंदर में पहला ये model है जो parallel to an engine और इतना refined engine जो है वो riders को दे रहा है लेले दाक के roots पे best performance दे रहे है suspension के साथ में बात की जाए अगर power की तो 648cc का इसका engine है जो 47 bhp का power produce करता है 202 kg का weight है weight थोड़ा heavy है and on road price के अगर बात की जाए तो 3 lakhs का model जो है वो start हो जाता है and इसमें 3 variants आते हैं वो 10-12,000 के gap में आपको मिल जाते हैं अगर sitting height की बात की बात की बात की जाए 804 mm का sitting height है जो कि अगर आपकी height 5.7 या 5.8 है तो आप easily comfort लिसको ride कर सकते हैं लंबे हैं तो ride easily कर लेंगे शॉट में थोड़ा सा comfort problem हो रहा है और अगर बात की जाए टांक की तो टांक जो है वो 13.7 liters का है जो कि बहुत कम है ज्यादा होना चाहेता क्योंकि इस परपस से गाड़ी बनाएगे टूरिंग ट्रिपिंग के तो इसके आप से ज्यादा होना चाहेता जो है वो 27 के आसपास आपको नॉमली मिल जाती है यह फुल डिजर्विंग मॉडल है दोस्तों नॉबर टू पर एक्चलिए टाय है रॉयल इंफ्रील का थंडर वर्ड जो है वो भी नॉबर टू प्लेस पर याथा यह एकदम हाइवे परपस बाइक है दोस्तों में 20 लिर का टैंक आता है सिटिंग पोसिशन बहुत जहाँ कमपरेबल है और जो है वो मेटियोर से रिप्लेस होना है जो रॉयल इंफ्रील का नया मॉडल है 2020 में जल्द ही उसका डिटलिंग में आपको देने वाला हूँ इस पर हम ज़्यादा बात नहीं करते हैं बट यह नंबर टू को टोटली डिजर्व करता है तो दोस्तों फर्स नंबर पर आता है रॉयल इंफ्रील के हिमालेड मॉडल और यह बहुत ज़्यादा पसंद के जाने वाला मॉडल है जो लेलदा ट्रिप पे टूरिंग पे यूज किया जाता है और यह परपस्ट पाएक है एक्चल में यह टूरिंग ट्रिपिंग और इसकी जो एसदरीज होते हैं वो भी इस तिर सबनाने जाते हैं आपके टूरिंग ट्रिपिंग को बहुत ज़्यादा कमफर्ट दे सके और यह रेडी टू गो मतलब किसी भी रोड कंडिशन पे आप इसको जम करवा दीजे कुदा दीजे यह आपको पूरा खड़े उतरेगी बीच में कुछ इशूस थे इसके बट वो बहुत सारी चीजे जो नए मॉडल्स हैं उसमें सलूशन प्रोवाइड कर दिया गया है रॉयल इंपिक के तरफ से यह मॉडल जो है सस्ता अच्छा और टिकाव टाइब का मॉडल है जो आपको लेले दाग ट्रिप के लिए हेल्प करेगा और इसके पावर की बात किया है जो 411cc का इंजन इसके अंदर 24.5bhp का पावर प्रेडूस करता है 182kg का इसका वेट है जो नएा मॉडल है वो 220,000 के आसपास में आपको आन रोड प्राइस मिल रहा है सिटिंग हाइट 800mm का है जो टैंक कैपिसिटी है 15L के आसपास के आपको मिलती है आपको नॉमल जो आवरेज है वो 30 के आसपास ये अराम से दे देता है जो 411cc का इंजन है वो आपको आपको नॉमली देखे जो बाकी गाड़ियों में देखने है कि 25, 26, 27 के आसपास मिल रहा है में S-series की जगा देखेंगे वो सारी चीजें इसको explain करती है कि ये model Ladakh, Himalayan touring, tripping के लिए ही बना हुआ है तो दोस्तों I hope सारी detail आपको clear हो चुकी होगी कैसे लगी आपको वीडियों जोरू मुझे बताएगा और आप अगर sequence को आगे भी चकरना आते हैं तो ज़रू कमेंट सेक्षिन बताएगा आपको क्या best pickup है आपको कौन सा model है कमेंट सेक्षिन में ज़रू बताएगे ताकि as the situation जो है मुझे help कर सकें दोस्तों ख्याल रखे ध्यान रखे और देख तेरी गुरू जीट व्लोग एस थी बहुत सारी इंफर्म विराव केले आती रहेंगे बाए झाल